सो गाइस डिक्शनरी क्लास में आप सभी का फिर से स्वागत है और इस वीडियो में लेकर आए हैं फ्रेंड्स पी का 115 पार्ट। इस वीडियो में आप लोग को हम सात नए वर्ड सिखाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला वर्ड है फ्रेंड्स यहाँ पर Personal. Personal मीन्स होता है फ्रेंड्स व्यक्तिगत या निजी, ओके। और पर्सन आप लोगों को बताए थे पिछले वीडियो में P E R S O N, केवल पर्सन का मतलब होता है पुरुष, ठीक है, या व्यक्ति। यहाँ पर दूसरा वर्ड है फ्रेंड्स Personality. Personality मीन्स होता है व्यक्तित्व। आप लोग शायद जानते होंगे इस वर्ड को, तो Personality का मतलब व्यक्तित्व। यहाँ पर देखिए तीसरा वर्ड है फ्रेंड्स Personalize. Personalize का मतलब होता है व्यक्तित्व भाव उत्पन्न करना। आप लोग यहाँ पर पूरा लिख लीजिएगा, व्यक्तित्व भाव उत्पन्न करना, Personalize. चौथा वर्ड है फ्रेंड्स Personally. Personally मीन्स होता है स्वयं या फ्रेंड्स साक्षात। यहाँ पर देखिए पांचवा वर्ड है आप लोग का Personate. Personate मीन्स होता है फ्रेंड्स भेष बदलना, मतलब कि रूप बनाना, ठीक है। आप लोग यहाँ पर लिख लीजिएगा रूप बनाना होता है या भेष बदलना। देखिए नेक्स्ट वर्ड है आप लोग का Personation. Personation मीन्स होता है वेश धारण या पर रूप धारण। आप लोग यहाँ पर लिख लीजिएगा पर रूप धारण या वेश धारण। यहाँ पर इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है फ्रेंड्स वो है आप लोग का Personator. Personator मीन्स होता है फ्रेंड्स बहुरूपिया, ठीक है, मतलब कि पर रूप धारण करने वाला, ओके। तो Personator का मतलब बहुरूपिया। सो गाइज एक बार और रिपीट करते हैं। सबसे पहला बताया आप लोग को Personal व्यक्तिगत होता है या निजी, Personality मीन्स होता है व्यक्तित्व, Personalize मीन्स होता है फ्रेंड्स व्यक्तित्व भाव उत्पन्न करना, Personally स्वयं या साक्षात, Personate मीन्स होता है फ्रेंड्स वेश बदलना या रूप बदलना, Personation वेश धारण या पर रूप धारण होता है, Personator मीन्स होता है फ्रेंड्स बहुरूपिया या पर रूप धारण करने वाला। चलिए फ्रेंड्स आगे मिलते हैं आप लोगों से पी का 116 पार्ट में।